Supreme Court के जज उज्जवल भुइयां ने ED को जबरदस्त फटकार लगाते हुए कहा कि बिना आरोप तय किए ED कितने समय तक किसी व्यक्ति को जेल में रख सकती है। अधिकतम सजा सात साल की है। पीएमएलए मामलों में सजा की दर क्या है? संसद में कहा गया है कि सिर्फ 41 मामलों में सजा हुई है, फिर ED किसी व्यक्ति को वर्षों तक जेल में कैसे रख सकती है? इसी तरह न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता ने भी ED को जबरदस्त फटकार लगाई। उन्होंने कहा, जिन मामलों में वारंट जारी नहीं किए जा सके, क्या वो किसी व्यक्ति को जेल में रखने का आधार हो सकता है? अंततः अदालत ने अंतरिम जमानत प्रदान, यानी Supreme Court ने एक बार फिर से ED की जबरदस्त क्लास लगा ली। और पिछले कुछ दिनों में ये लगातार तीसरी बार है जब Supreme Court ने ED को लेकर इतनी नाराजगी जाहिर की है। तो सवाल यह है कि आखिर ED के खिलाफ Supreme Court का गुस्सा बढ़ता क्यों जा रहा है? क्यों ED को लगातार Supreme Court से फटकार लग रही है और क्यों Supreme Court ही ED की कार्रवाई पर सवाल खड़े कर रहा है? तो इस पर हम अपनी specialreport में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। विपक्ष तो पहले ही ED को केंद्र सरकार के हाथ की कठपुतली बताता था। विपक्ष आरोप लगाता है कि सिर्फ विरोध की आवाज दबाने के लिए, विपक्ष की आवाज दबाने के लिए, आलोचनाएं दबाने के लिए, सरकारों को गिराने के लिए ही केंद्रीय जांच एजेंसियों का इस्तेमाल किया जाता है। और अब जब Supreme Court की तरफ से लगातार ED को जिस तरह से फटकार लग रही है, उसने विपक्ष के उन तमाम आरोपों को बल दे दिया है जो वो मोदी सरकार पर लगाती है। पिछले दिनों केजरीवाल और मनीष सिसोदिया के मामले में Supreme Court ने ED को कड़ी फटकार लगाई थी। उसी कड़ी में अब एक और मामला सामने आ गया है। Supreme Court ने एक बार फिर ED से कड़े सवाल पूछ लिए, जिसके बाद ED एक बार फिर घिर गई। इस पर आगे चर्चा करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले ताजा मामला जान लेते हैं कि आखिर अब ED को फटकार क्यों लग गई। दरअसल न्यायमूर्ति सूर्यकांत, न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता और न्यायमूर्ति उज्जवल भुइयां की पीठ Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की उप सचिव सौम्या चौरसिया की अंतरिम जमानत याचिका पर सुनवाई कर रही थी। सुनवाई के दौरान Supreme Court ने ED से सवाल पूछा कि आखिर money laundering कानून के मामले में दोष सिद्धि की दर क्या है। कोर्ट ने यह भी कहा कि आप व्यक्ति को सालों तक जेल में रखते हैं। पीठ ने आगे कहा, चौरसिया एक साल नौ महीने से ज्यादा समय से हिरासत में है, उनके खिलाफ आरोप तय होना बाकी है और सुनवाई अभी शुरू नहीं हुई है। कोर्ट ने ED से कड़े सवाल पूछे और सौम्या चौरसिया को अंतरिम जमानत दे दी। कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए उनकी हिरासत में बिताए गए समय और अभी तक आरोप तय ना होने को भी ध्यान में रखा। यानी अभी तक आरोप तो तय नहीं हुआ है, बावजूद इसके सौम्या चौरसिया ने एक साल नौ महीने जो है जेल के अंदर बिताए और इसी को ध्यान में रखा Supreme Court ने अपनी सुनवाई के दौरान, और उसके बाद जब अंतरिम जमानत दी तो इस बात का पूरा ध्यान रखा। सौम्या चौरसिया Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की पूर्व सचिव रही हैं।
उन पर कोयला घोटाले से संबंधित money laundering के मामले में आरोप लगाए गए हैं, जिसके चलते पिछले एक साल नौ महीनों से सौम्या जेल में है। जिसको लेकर सौम्या ने जब Supreme Court का दरवाजा खटखटाया और जब ये मामला Supreme Court पहुंचा और Supreme Court की पीठ के सामने मामले पर सुनवाई हुई तो कोर्ट ने ED की जबरदस्त क्लास लगा दी। सुनवाई के दौरान न्यायमूर्ति भुइयां ने प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED के काम करने के तरीके पर सवाल उठाया, उसकी क्लास लगाई। कोर्ट ने ED के कमजोर दोष सिद्धि दर और आरोप तय किए बिना लोगों को लंबे समय तक जेल में रखने की प्रवृत्ति को लेकर फटकार लगाई। कोर्ट ने नाराजगी जाहिर करते हुए पूछा कि बिना आरोप तय किए आप कितने समय तक किसी व्यक्ति को जेल में रख सकते हैं? अधिकतम सजा सात साल की है। पीएमएलए मामलों में सजा की दर क्या है? संसद में कहा गया है कि सिर्फ इकतालीस मामलों में सजा हुई है, फिर आप किसी व्यक्ति को वर्षों तक जेल में कैसे रख सकते हैं? सिर्फ यही नहीं, न्यायमूर्ति दत्ता ने तो आश्चर्य ही जाहिर कर दिया। उन्होंने कहा कि जिन मामलों में वारंट जारी नहीं किए जा सके, क्या वो किसी व्यक्ति को जेल में रखने का आधार हो सकते हैं? इसके बाद अदालत ने सौम्या चौरसिया को अंतरिम जमानत दी और अब मामले की अगली सुनवाई 26 अक्टूबर को होगी। यानी कोर्ट ने साफ-साफ सवाल किया कि जिन मामलों में वारंट तक जारी नहीं हो सकता उसमें गिरफ्तारी कैसे हो गई, और गिरफ्तारी भी हुई और उसके बाद एक साल नौ महीने से जो है सौम्या चौरसिया जेल के अंदर बंद भी है। आपको बता दें कि न्यायमूर्ति सूर्यकांत, दीपांकर दत्ता और उज्जवल भुइयां की पीठ चौरसिया की उस याचिका पर सुनवाई कर रही थी जिसमें उन्होंने Chhattisgarh उच्च न्यायालय यानी कि हाईकोर्ट के 28 अगस्त 2024 के आदेश को चुनौती दी थी। हाईकोर्ट ने उनकी तीसरी जमानत याचिका खारिज कर दी थी। Supreme Court ने बिना किसी विचार व्यक्त किए और पक्षकारों को व्यापक सुनवाई का अवसर देने के उद्देश्य से उन्हें अंतरिम राहत प्रदान की है। अदालत ने चौरसिया को जमानत बॉन्ड भरने का भी निर्देश दिया है, जो कि ट्रायल कोर्ट की संतुष्टि के अधीन होगा। हालांकि Supreme Court ने अपने आदेश में यह भी साफ कर दिया कि राज्य सरकार चौरसिया को सिर्फ अंतरिम जमानत पर रिहा होने के कारण सेवा में बहाल ना करे, मतलब अभी जो है वो काम नहीं कर पाएंगी, वो आगे के आदेश तक निलंबित ही रहेंगी। और न्यायमूर्ति सूर्यकांत ने कहा कि चौरसिया को ट्रायल कोर्ट के सामने पेश होने, गवाहों को प्रभावित ना करने और सबूतों से छेड़छाड़ ना करने, पासपोर्ट जमा कराने और देश छोड़ने से पहले ट्रायल कोर्ट से अनुमति लेने जैसी शर्तों का पालन करना होगा। यही शर्तें अक्सर रखी जाती हैं, उसी तरह की शर्तें सौम्या चौरसिया के मामले में भी कोर्ट ने लगाई हैं। लेकिन इन सब के अलावा खास बात यह थी कि कोर्ट ने एक बार फिर से ED को जमकर फटकार लगा दी। Supreme Court ने एक बार फिर से संकेत दे दिया कि वो ED की कार्रवाई और कार्यप्रणाली से ना तो खुश हैं और ना ही संतुष्ट। अब ये तो हुई ताजा मामले की बात। इसी तरह पिछले कुछ मामलों में भी Supreme Court ने ED को खूब फटकार लगाई थी। इससे पहले 12 जुलाई को दिल्ली अवैध शराब नीति मामले में जब Supreme Court ने अरविंद केजरीवाल को जमानत दी थी, तब भी ED की पूरी जांच और गिरफ्तारी को लेकर सवाल खड़े हुए थे। Supreme Court ने ED से पूछा था, जमानत के मामले में धारा 45 के कारण ED की राय की बहुत महत्वपूर्ण होती है। ED को सभी के लिए एक नियम, समान व्यवहार और एक रूपता रखनी चाहिए। ED की तरफ से दर्ज केस और गिरफ्तारी के आंकड़ों से ये सवाल उठते हैं कि क्या गिरफ्तारी को लेकर ED की अपनी कोई नीति है? ED money laundering case में किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी करते वक्त उन तथ्यों और सबूतों को नजरअंदाज नहीं कर सकती जो आरोपी के पक्ष में जाते हैं। जांच अधिकारी यानी आईओ सबूतों को लेकर सेलेक्टिव नहीं हो सकते। ऐसा नहीं हो सकता कि आईओ सिर्फ आरोपी के खिलाफ जाने वाले तथ्यों पर विचार और करें और फिर उस पर फैसला लें। आरोपी के पक्ष वाले तथ्यों पर भी आईओ को गौर करना चाहिए। पीएमएलए की धारा 19 के तहत मिले गिरफ्तारी के अधिकार का इस्तेमाल जांच अधिकारी मनमर्जी के मुताबिक नहीं कर सकता। पीएमएलए के सेक्शन 19 के तहत गिरफ्तारी की वैधता से जुड़े सवाल विचार के लिए बड़ी बेंच को भेजे गए हैं। उन पर गंभीर विचार विमर्श की जरूरत है। जीवन का अधिकार बहुत अहम है। यानी उस समय भी Supreme Court ने जो ये टिप्पणियां की थी ED को लेकर, केंद्रीय जांच एजेंसियों को लेकर, इसकी काफी चर्चा हुई थी। इसके बाद फिर सीबीआई वाले मामले में जब Supreme Court सुनवाई कर रहा था केजरीवाल को लेकर, उस समय भी जो है केंद्रीय जांच एजेंसियों पर कई सवाल जो है Supreme Court ने खड़े किए थे। यानी लगातार पिछले जितने भी मामले देखे गए हैं, चाहे वो मनीष सिसोदिया का मामला हो, चाहे वो केजरीवाल का मामला हो, चाहे वो के कविता का मामला हो, चाहे वो दूसरे और जो है नेताओं का मामला हो, उसमें ED को जबरदस्त फटकार लगती रही है, सीबीआई को जबरदस्त फटकार लगती रही है। केंद्रीय जांच एजेंसियां उनके कामों पर जो है सवाल खड़े होते रहे हैं, Supreme Court में उनकी दलीलें नहीं चली हैं और इसको लेकर चर्चा जो है गरमाई हुई थी कि इसी बीच एक और मामला आ गया और इसमें भी Supreme Court ने जो है ED को जबरदस्त फटकार लगा दी और तमाम सवाल खड़े कर दिए। तो इसको लेकर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए DB Live. नमस्कार।